200 करोड़ रुपए की ठगी करने वाले jacqueline fernandez के Boyfriend Sukesh Chandrasekhar Nora Fatehi पर भी डोरे डाल रहा था। खुलासा हुआ है कि चंद्रशेखर ने जैकलिन के साथ साथ नोरा को भी महंगे तोहफे दिए। चंद्रशेखर ने ईडी को बताया कि उसने नोरा को एक करोड़ रुपए की कार गिफ्ट की, जिसके बाद ईडी ने पूछताछ के लिए नोरा को बुलाया। तब नोरा ने खुलासा किया कि उन्होंने एक करोड़ रुपए की बीएमडब्ल्यू कार गिफ्ट में तो ली है, लेकिन वो ये नहीं जानती कि सुकेश कौन है। हालांकि नोरा के इस बयान से ईडी के अधिकारी काफ़ी हैरान हुए, क्योंकि एक करोड़ रुपए की कार कोई यूं ही गिफ्ट में थोड़ी देगा। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सुकेश नोरा और जैकलिन से नज़दीकियां बढ़ाकर कई डील्स करना चाहता था। इसके जरिए वो अपने क्लाइंट्स को साबित करना चाहता था कि उसकी पहुंच बड़े-बड़े लोगों से है। ईडी को ये केस इतना सीधा नहीं लगता। ईडी को शक है कि इन दोनों हीरोइनों की कोई भूमिका हो सकती है। ईडी ने आज पूछताछ के लिए दिल्ली में जैकलिन को बुलाया है। इस पूछताछ में कई अहम खुलासे हो सकते हैं। हालांकि जैकलिन के फंसते ही स्टार्स ने उनसे दूरी बना ली है। फिलहाल तो अभी नोरा पर कोई सख्ती नहीं हुई है, लेकिन जैसे जैसे इस केस के तार खुलेंगे तो हो सकता है कि कोई और स्टार्स भी इस लपेटे में आ जाएं। फिलहाल इस खबर पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट में बताइए और भी ज़्यादा ऐसी अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।